नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं बिहार के सबसे बड़े YouTube news channel LiveCities को। बात पॉलिटिकल, बात JDU की, बात लोकसभा चुनाव की। आपको पता है कि संडे को पटना में हाई लेवल मीटिंग हुई। नीतीश कुमार भी थे JDU की मीटिंग में, वशिष्ठ नारायण सिंह भी थे, प्रशांत किशोर भी थे, केसी त्यागी भी थे, पवन कुमार वर्मा भी थे और तमाम बड़े लोग मौजूद थे। और इस मीटिंग में लोकसभा चुनाव की रणनीति बनाई गई। यह बात स्पष्ट कर दी गई है कि फरवरी के अंत तक, मतलब JDU की तैयारी ये है कि चुनाव की घोषणा के पहले ही उम्मीदवार स्पष्ट कर दिए जाएं ताकि तैयारी में ठीक समय मिल सके। और इसके साथ ही यह भी स्पष्ट किया गया है कि फरवरी के फर्स्ट फोर्टनाइट में वह इस बात का ऐलान कर सकती है कि कौन सी 17 सीटें JDU बिहार में चुनाव लड़ने जा रही है। आपको पता है कि JDU, भाजपा और लोजपा के बीच सीटों का बंटवारा मतलब संख्या में हो चुका है। JDU 17 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, भाजपा भी 17 सीटों पर चुनाव लड़ेगी और लोजपा को 6 सीटों पर चुनाव लड़ना है। लोजपा की सीटें स्पष्ट हैं पर JDU और भाजपा की सीटें स्पष्ट नहीं हैं। लोजपा को जमुई, खगड़िया, हाजीपुर, वैशाली, नवादा और समस्तीपुर में चुनाव लड़ना है। अब भाजपा और JDU के बीच 17-17 सीटें कौन होगी, इस पर विचार मंथन चल रहा है दोनों दलों के नेताओं के बीच, गठबंधन के भीतर। पर हमें जो खबर मिल रही है कि भाजपा को JDU ने अपनी लिस्ट सौंप दी है और यह लिस्ट दो तरीके से बनी है। इस लिस्ट में कुल 21 लोकसभा क्षेत्रों का ब्यौरा है, जिनमें 12 लोकसभा क्षेत्रों के बारे में JDU ने कहा है कि वह इन 12 लोकसभा क्षेत्रों में चुनाव लड़ेगी ही लड़ेगी, बाकी भाजपा समझ ले। बाकी जो दूसरी लिस्ट है, मतलब एक ये लिस्ट है जिस पर चुनाव JDU को लड़ना ही लड़ना है, और दूसरी लिस्ट में 9 लोकसभा क्षेत्रों के नाम हैं जिनके बारे में कहा गया है कि हम इनमें आगे पीछे कोई समझौता कर सकते हैं, पर इन 9 लोकसभा क्षेत्रों में तार्किकता के आधार पर 2009 के चुनावी नतीजों को देखते हुए हमें 5 सीटें चाहिए। तो पहले आपको हम बताते हैं कि वे 12 सीटें कौन हैं जो JDU भाजपा से कह रहा है कि हम लड़ेंगे ही लड़ेंगे। और यदि इन सीटों को आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भाजपा के कई सांसदों का टिकट गोल होता दिख रहा है। JDU कह रहा है कि हम Kishnganj लड़ेंगे, इस पे कोई समझौता संभव नहीं है। Kishnganj सीट देने में भाजपा को परेशानी नहीं हो सकती है क्योंकि यह यहाँ कांग्रेस जीती हुई है। 2014 में यहाँ मौलाना असरारुल हक चुनाव जीते थे जिनका निधन हो चुका है, तो यह सीट देने में कोई परेशानी भाजपा को नहीं है।
Purniea दूसरी सीट, Purniea में भी कोई लोचा नहीं है, जो संकट था वह समाप्त ही हो गया। Purniea 2014 में JDU ने ही जीत हासिल की थी, संतोष कुशवाहा सांसद हैं और वहां भाजपा के कद्दावर नेता उदय सिंह उर्फ पप्पू सिंह जो 2014 में चुनाव हार गए थे, उसके पहले हुए सांसद थे, उन्होंने पिछले हफ्ते भाजपा छोड़ दी है, भाजपा से अलग हुए हो गए हैं और कहा जा रहा है कि वे महागठबंधन में शामिल होने जा रहे हैं, कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ सकते हैं। इसलिए Purniea सीट देने में भी कोई दिक्कत भाजपा को नहीं होगी। Madhepura पप्पू यादव की सीट, हॉट सीट। पप्पू यादव ने 2014 में शरद यादव को यहां हराया था। तब शरद यादव नीतीश कुमार के उम्मीदवार थे, JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, पर वे अब महागठबंधन में हैं। अब वे महागठबंधन में किस सिंबल पर चुनाव लड़ेंगे यह बहस का विषय है कि वे रालोसपा के सिंबल पर चुनाव लड़ते हैं कि राजद के सिंबल पर चुनाव लड़ते हैं, क्योंकि उनकी पार्टी में कुछ अड़चने हैं, चुनाव आयोग ने कुछ समस्याएं पैदा कर दी हैं। तो यह सीट भी आसानी से JDU को मिल सकती है, भाजपा को Madhepura सीट देने में कोई परेशानी नहीं हो सकती है। कहा जा रहा है कि यहाँ दिनेश चंद्र यादव जो बिहार सरकार के मंत्री हैं, वे शरद यादव और पप्पू यादव के खिलाफ JDU के उम्मीदवार बनाए जा सकते हैं। Supaul, Supaul की सीट भी JDU ले रही है। Supaul की सीट देने में भी भाजपा को परेशानी नहीं होगी, क्योंकि यहाँ 2014 में मोदी महालहर में भी पप्पू यादव की पत्नी रंजीता रंजन कांग्रेस के टिकट पर चुनाव जीत गई थी, तो यह सीट JDU को मिल सकती है। 2014 में यहाँ JDU दूसरे नंबर पर थी, यहाँ से दिलकेश्वर कामत उम्मीदवार थे और फिर से यह चर्चा है कि 2019 में दिलकेश्वर कामत को उम्मीदवार बनाया जा सकता है JDU की ओर से। लेकिन दिलकेश्वर कामत को उम्मीदवार बनाए जाने की स्थिति में भाजपा का जो वर्ग है वहां कितना भीतरघात करेगा या एकजुट रहेगा, यह देखने वाली बात होगी। darbhanga, darbhanga की सीट भाजपा से JDU लेने जा रही है। भाजपा को विशेष परेशानी नहीं है क्योंकि कीर्ति आजाद बागी हैं और उन्हें BJP से टिकट नहीं मिलने वाला है, वे बरसों से निलंबित हैं, तो यह सीट JDU के खाते में जाएगी और यहां से JDU के उम्मीदवार के तौर पर संजय झा का नाम स्पष्ट है, वे चुनाव की तैयारी कर रहे हैं और वे चुनाव लड़ेंगे। अब जहां मामला फंसेगा वह सीट है Sheohar. खबर है कि JDU Sheohar की सीट मांग रही है। Sheohar की सीट यदि JDU लेती है या ले लेती है तो फिर सवाल उठेगा कि मौजूदा सांसद रमा देवी का क्या होगा, क्या उनका टिकट गोल हो जाएगा, क्या उनका टिकट कट जाएगा। यहां संकट है। यहां JDU किसे उम्मीदवार बनाएगा अभी स्पष्ट नहीं है। Karakat हॉट सीट, उपेंद्र कुशवाहा की सीट, 2014 में एनडीए में थे, लेकिन अब महागठबंधन में है और नीतीश कुमार के बड़े दुश्मन उपेंद्र कुशवाहा भी नीतीश कुमार को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानते हैं। तो Karakat, जहां से उपेंद्र कुशवाहा को चुनाव लड़ना है, यह सीट JDU ताव पर अपने खाते में ले रही है। और चर्चा यह है कि JDU यहां से मीना सिंह, जो पहले आरा की सांसद हुआ करती थी, विक्रमगंज की सांसद भी रही, उन्हें उम्मीदवार बनाने की तैयारी में है। तो Karakat की सीट JDU के खाते में आ रही है। और इसके साथ यह बात भी स्पष्ट हो रही है कि आरा में आर के सिंह को भाजपा का टिकट मिल जाएगा, क्योंकि मीना सिंह Karakat शिफ्ट हो रही हैं। Sasaram, Sasaram की सीट पर JDU अड़ गई है। इसका असर यह हुआ कि छेदी पासवान के टिकट पर आफत है। छेदी पासवान मौजूदा सांसद है भाजपा के। अब यहां JDU किसको उम्मीदवार बनाती है? क्या रालोसपा के विक्षुब्ध विधायक ललन पासवान को टिकट मिलेगा? यह देखने वाली बात होगी। वैसे ललन पासवान लोकसभा चुनाव लड़ना चाहते हैं, पर वे भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ना चाहते हैं। पर यह सीट JDU मांग रही है, क्योंकि JDU को भी लड़ने के लिए रिजर्व सीट चाहिए बिहार में, इसलिए यहां Sasaram में किसे टिकट मिलेगा देखने की बात होगी। Jehanabad, Jehanabad की सीट पर भी JDU किसी समझौते के मूड में नहीं है। पर यहां उम्मीदवार कौन होगा? क्या रामजतन सिन्हा उम्मीदवार होंगे या फिर किसी कुशवाहा समुदाय के व्यक्ति को उम्मीदवार बनाया जाएगा? बिहार के शिक्षा मंत्री कृष्णनंदन प्रसाद वर्मा भी चुनाव लड़ना चाहते हैं, तो यह देखने वाली बात होगी कि JDU के उम्मीदवार यहां से कौन होते हैं। वैसे यह सीट पाटलिपुत्र की दावेदारी से भी रिफ्लेक्ट करेगी। पाटलिपुत्र की सीट JDU को मिलती है कि नहीं मिलती है, यह देखने वाली बात होगी। पाटलिपुत्र की सीट JDU की दूसरी लिस्ट में है। Nalanda कोई लोचा ही नहीं है, Nalanda तो नीतीश कुमार की सीट है, तो JDU ही यहां चुनाव लड़ेगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कौशलेंद्र कुमार उम्मीदवार होंगे कि नहीं होंगे यह वक्त बताएगा। Munger, Munger को भी लेकर सारे कंफ्यूजन खत्म ही हो गए। Munger में JDU के उम्मीदवार ललन सिंह होंगे, यह सीट JDU के खाते में रहेगी। Munger की मौजूदा सांसद लोजपा के सांसद बीना देवी को नवादा भेजा जा रहा है और नवादा के मौजूदा भाजपा सांसद गिरिराज सिंह को इस कारण बेगूसराय जाना पड़ सकता है, यह बात कंफर्म है। अब Bhagalpur बड़ी सीट, Bhagalpur की सीट JDU लेना चाहती है, किसके लिए पता नहीं है, पर Bhagalpur की सीट यदि JDU के खाते में आई तो इसका मतलब हुआ कि शाहनवाज हुसैन गोल हो गए, तो ध्यान रखना होगा Bhagalpur की सीट पर। तो ये 12 सीटें थीं, Kishnganj, Purniea, Madhepura, Supaul, darbhanga, Sheohar, Karakat, Sasaram, Jehanabad, Nalanda, Munger और Bhagalpur, जिसे JDU किसी कीमत पर छोड़ने को तैयार नहीं है। अब इसके सिवाय 9 और सीटों का जिक्र हम करेंगे जो JDU की दूसरी लिस्ट में है। इन 9 सीटों में से JDU को 5 सीटें चाहिए, इसमें वह कुछ आगे पीछे हो सकती है, लेकिन इन 9 सीटों में से 5 सीटों पर JDU की दावेदारी चल रही है। उसने भाजपा नेतृत्व को कहा है कि मिल बैठकर बात कर लीजिए, इन 9 सीटों में 5 सीटें हमें चाहिए, 4 सीटों पर आप चुनाव लड़ लीजिए। अब ये 9 सीटें कौन है देख लीजिए।
पहली सीट है वाल्मीकि नगर। वाल्मीकि नगर सीट पर JDU दावेदारी कर रही है। यहां से अभी मौजूदा सांसद हैं भाजपा के सतीश चंद्र दुबे, लेकिन JDU यहां से किसी कुशवाहा जाति के उम्मीदवार को चुनाव लड़ाना चाहती है, तो इसलिए यहां JDU दावेदारी कर रही है। 2009 में यह सीट JDU के खाते में ही थी। उजियारपुर, उजियारपुर की सीट भी JDU मांग रही है, लेकिन ध्यान रखिएगा यह दूसरी लिस्ट में है JDU की, जिसके लिए समझौता JDU कुछ आगे पीछे करने को तैयार है। उजियारपुर की चर्चा इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यहां से अभी भाजपा के मौजूदा प्रदेश अध्यक्ष नित्यानंद राय सांसद हैं। पहले यह बात चल रही थी कि नित्यानंद राय सीतामढ़ी जा सकते हैं, लेकिन इधर के दिनों में नित्यानंद राय ने उजियारपुर के लिए ताल ठोकना शुरू कर दिया है। उन्हें लग रहा है कि महागठबंधन में यह सीट गई तो यहां से कोई कुशवाहा उम्मीदवार होगा, और उन्हें यह भी लग रहा है कि यहां एक नहीं कई कुशवाहा उम्मीदवार मैदान में आ सकते हैं और ऐसे में उन्हें चुनाव जीतने में आसानी होगी। 2014 के चुनाव में भी उन्हें इसी का फायदा मिला था जब वहां दो कुशवाहा उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे थे, आलोक मेहता और अश्वमेध देवी, और इस बीच नित्यानंद राय ने बाजी मार ली थी। तो उजियारपुर की सीट JDU चाहती है, लेकिन आगे पीछे बात करने को तैयार है। इसके अलावा गोपालगंज, गोपालगंज में जनक राम है। मैंने आपको पहले ही कहा कि JDU को लड़ने के लिए भी रिजर्व सीट चाहिए, तो Sasaram पर वह पक्के तौर पर लड़ना चाहती है, गोपालगंज के लिए भी बात कर रही है। शिवान, शिवान, शिवान साहबुद्दीन, समझ रहे हैं ना, तो वहां JDU ताल ठोकना चाहती है। वहां से मौजूदा सांसद ओम प्रकाश यादव है। अब यह सीट भाजपा के खाते में रह जाती है कि JDU के खाते में आखिरकार जाती है, यह देखने वाली बात होगी। महाराजगंज, महाराजगंज पर भी JDU की निगाह है। यहां से कहा जा रहा है कि महागठबंधन ने प्रभुनाथ सिंह के भतीजे रणधीर सिंह को उम्मीदवार बनाने का फैसला कर लिया है, लेकिन कई तरीके की बातें भीतर भीतर चल रही होती है और चल रही है, पर इस बीच महाराजगंज पर JDU ने नजर गड़ाई है। मैं फिर से कह रहा हूं कि जो 9 सीटें, इनमें से 5 सीटें JDU को चाहिए। अब इनमें से 5 सीटें कौन आखिरकार तय होगी यह भी पता नहीं है। आगे झंझारपुर, झंझारपुर अति पिछड़ों की सीट है, तो झंझारपुर पर भी नजर है JDU की, किसे उम्मीदवार बनाया जाएगा। कुछ लोग विश्वमोहन चौधरी की बात करते हैं और भी कई नाम चल रहे होते हैं, यह वक्त बताएगा। अररिया, अररिया की सीट JDU ने अपनी दूसरी लिस्ट में शामिल कर रखी है, मतलब बहुत प्रायोरिटी में नहीं है, लेकिन हाँ इस पर चर्चा चल रही है। पाटलिपुत्रा, आपको Live Cities बार बार बता रहा है कि पाटलिपुत्र सीट पर JDU की नजर है।
रामकृपाल यादव की सीट पर। JDU का हवाला है कि 2009 में इस सीट पर JDU ने ही लालू यादव को हराया था। रंजन यादव तब उम्मीदवार थे JDU के और लालू यादव चुनाव हार गए थे। 2014 में ठीक है, JDU का यहाँ परफॉर्मेंस बेहतर नहीं रहा, JDU एनडीए में शामिल नहीं था। यहाँ आखिरी वक्त में रामकृपाल यादव राजद से निकलकर भाजपा में आ गए थे और उम्मीदवार बने थे। उन्हें लालू प्रसाद उम्मीदवार बनाने को तैयार नहीं थे। लालू प्रसाद ने राजद का प्रत्याशी अपनी बेटी मीसा भारती को बनाया था और इस चुनावी संग्राम में रामकृपाल यादव ने मीसा भारती को चुनाव हरा दिया था। पर JDU कह रहा है कि 2009 के हिसाब से यह सीट JDU के खाते की है, इसलिए यह सीट JDU को मिलनी चाहिए। बातें चल रही हैं, भूमिहार जाति के एक पहलवान को तैयार किया जा रहा है, तो यह बड़ी बात है। बांका सीट पर भी JDU की नजर है। वैसे वहां से भाजपा की नेत्री और स्वर्गीय दिग्विजय सिंह की पत्नी पुतुल सिंह भाजपा उम्मीदवार के तौर पर ताल ठोकी हुई हैं और वह लगातार क्षेत्र में कैंप कर रही हैं। तो ये 21 सीटें, इन 21 सीटों में ही 17 सीटें JDU को मिलना है। तो ध्यान रखिएगा, यह आज और इस वक्त की बड़ी खबर, खबर है। और आगे जो भी JDU के भीतर से अपडेट हमें प्राप्त होगा आपको हम तुरंत बताएंगे। आप देखते रहिए LiveCities को। यदि आपने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।